हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं आलू भिंडी की तड़का वाला सब्ज़ी। ये सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, तो आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो सब्ज़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पर आधा किलो के करीब भिंडी ले लिया है। भिंडी को हमने अच्छे से साफ करके इस तरह से कट कर लिया है। दो मीडियम साइज आलू को अच्छे से धोकर कट कर लिया है। कुछ लहसुन की कलियाँ और प्याज टमाटर को ले लिया है। तो सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम मसाले को रेडी करेंगे। तो मसाला बनाने के लिए यहाँ पर हम एक मिक्सी जार में दो चम्मच के करीब सरसों डाल देंगे। कुछ लहसुन की कलियाँ और कटी हुई प्याज को डाल देंगे। थोड़ी सी पानी डालकर इसको अच्छे से फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए इसी तरह से बना लेंगे। उसके बाद इसमें एक चम्मच के करीब लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। इसको भी मिक्स कर लेंगे एक बार। तो देखिए ये मिक्स हो गया है। तो ये हमारा मसाला रेडी हो गया है। अब चलते हैं सब्ज़ी बनाने के प्रोसेस में। तो सब्ज़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ले लिया है। कढ़ाई को अच्छे से गर्म करके इसमें दो चम्मच के करीब तेल डाल दिया है। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। गैस को फ्लेम लो करके भिंडी, कटी हुई भिंडी डाल देंगे इसमें। इसको अच्छे से भुनेंगे। भिंडी को हमने मीडियम टू लो फ्लेम में आठ से दस मिनट तक भुनना है। अच्छे से ये भुन जाएगा तो सब्ज़ी अच्छा बनेगा। देखिए भिंडी हमारा भुन गया है। भिंडी भुनते वक्त भिंडी को ढकना नहीं चाहिए। भिंडी ढकने से क्या होता है कि चिपचिपापन उसमें आ जाता है, इसलिए भिंडी को बनाते वक्त भिंडी को कभी ढकना नहीं चाहिए। तो देखिए सभी भिंडी को हमने कढ़ाई से निकाल लिया है। सेम कढ़ाई में हमने दो चम्मच के करीब तेल ले लिया है। तेल को गर्म करके उसमें आलू को डाल दिया है। आलू को भी अच्छे से भून लेंगे। तो आलू को हमने एक से दो बार ढक कर अच्छे से पका लिया है। देखिए हमारा आलू भुनकर तैयार हो गया है। अब हम इसमें मसाला डाल देंगे। जो मसाला हमने रेडी करके रखा था वही मसाला डाल देंगे। तो इस मसाले को हम पाँच से सात मिनट तक मीडियम फ्लेम में अच्छे से भून लेंगे। इसी तरह से चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। एक चम्मच के करीब इसमें हल्दी का पाउडर डाल देंगे। इसको भी चलाते हुए थोड़ी देर भून लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे कटी हुई टमाटर। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। स्वाद के हिसाब से इसमें नमक डाल देंगे। हमने यहाँ पर डेढ़ चम्मच के करीब नमक डाल दिया है। इन सभी को एक बार फिर से मिक्स कर लेंगे अच्छे से और दो से तीन मिनट तक इसको हम अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए टमाटर हमारा यहाँ पर भुन गया है अच्छे से, तो गलने लगा है यहाँ पर टमाटर। तो अब हम इसमें डाल देंगे फ्राई किया हुआ भिंडी। भिंडी को डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी तरह से मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट तक इसको भी पका लेंगे। तो देखिए कितने अच्छे से सब्जी मिक्स हो गया है। अब इसमें हम ग्रेवी के लिए पानी डाल देंगे। पानी हमने यहाँ पर डेढ़ कप के करीब डाली है। पानी डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस को फ्लेम हाई कर देंगे और सब्जी को पाँच से सात मिनट तक अच्छे से पका लेंगे।
तो इसी तरह से बीच बीच में चलाते हुए सब्जी को हमने पाँच से सात मिनट तक पका लिया है। तो देखिए हमारा सब्जी बनकर तैयार हो गया है। तो अब चलते हैं सब्जी को तड़का लगाने के प्रोसेस में। तो सब्जी को तड़का लगाने के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है एक कलछी। कलछी को गरम करके इसमें हम तेल डाल देंगे। तेल को हमने यहाँ पर अच्छे से गरम कर लेंगे। उसमें तेज़ पात डाल देंगे, सूखी मिर्च डाल देंगे। इन दोनों को चलाते हुए थोड़ी देर भून लेंगे। उसके बाद इसमें थोड़ी सी जीरा ऐड कर देंगे। जीरा को भी थोड़ा भून लेंगे। तो अब हम लगाएंगे सब्जी में तड़का। तो देखिए कितना अच्छा कलर आ रही है सब्जी को, हमने तड़का लगा दिया सब्जी में। तो देखिए कितना अच्छा सब्जी का कलर आया है और थोड़ी सी भी चिपचिपा नहीं है। अब हम इसमें डाल देंगे धनिया का पात। तो फ्रेंड्स, आप लोग भी एक बार ज़रूर इसी तरह से आलू भिंडी का तड़का वाला सब्जी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इस सब्जी को राइस के साथ खाइए और रोटी के साथ खाइए, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। ये बनाने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत जल्द बन भी जाती है। तो फ्रेंड्स, आज का रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। बाय।